जय हिंद, वंदे मातरम। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बंगाल के सातवें चरण के चुनाव से पहले पूरी तरीके से बाजी पलट चुकी है। TMC, BJP, CPIM के खाते में कितनी कितनी सीटें जा रही है, महा Opinion Poll, एग्जिट पोल ने आज साफ और सटीक सर्वे जारी कर दिया है। दो सौ चौरानवे सीटों का सातवें चरण के चुनाव से एक दिन पहले सर्वे ने बड़े चौंकाने वाले आंकड़े दिए हैं। तो वहीं सातवें चरण ने पूरी तरीके से TMC की नींद उड़ाने वाला सर्वे जारी कर दिया है बंगाल के चुनाव को लेकर में। एक तरफ से छह चरणों की कुल दोस्तों आपको बताया ये दो सौ तेईस सीटों पर चुनाव संपन्न होने के बाद लगातार TMC और BJP के नेताओं में बड़ी घमासान मची हुई है। अब सातवें चरण और आठवें चरण के चुनाव को लेकर काफ़ी ज़्यादा सरगर्मियां बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो वहीं सातवें चरण के चुनावी सर्वे के अनुसार बंगाल के अंदर बाजी पूरी तरीके से पलट चुकी है। TMC ममता दीदी का सुपड़ा साफ होता हुआ नजर आ रहा है। ये बड़ा झटका है। चुनाव से एक दिन पहले Opinion Poll के अनुसार बंगाल के अंदर बड़ी खबर जहां सामने आ रही है कि मतुआ समाज के सातवें चरण के अंदर वोटिंग होने वाली है, जिसके अंदर पूरी की पूरी सीटें मतुआ समाज के साथ में खड़ी है। इन सीटों को लेकर भाजपा और TMC के बीच में बड़ा घमासान मचा हुआ है। तो वहीं करीब पैंतीस हजार परिवार लोगों ने एक साथ BJP पार्टी को ज्वाइन कर लिया है और ममता दीदी की पार्टी को ये बड़ा झटका लगा है। वहीं दोस्तों दो सौ चौरानवे सीटों पर एक एक करके उन जिलों की विधानसभा सीटों पर आज बात करने वाले। वहीं अगर दोस्तों सबसे पहले अगर बात करें नदिया जिले की, जहां पंद्रह विधानसभा की सीटें हैं, जिसमें TMC दस सीटें जीत रही है, BJP को पांच सीटें मिल रही है नदिया जिले के अंदर। वहीं पश्चिमी वर्धमान पश्चिमी मेदिनीपुर जिले की कुल पंद्रह विधानसभा सीटें हैं, जिसमें दस BJP चार TMC जीत रही है। दक्षिण चौबीस परगना की कुल इकतीस सीटें हैं, जिसके अंदर दोस्तों अठारह सीटें BJP जीत रही है, दस सीटें TMC, एक सीट CPIM, Congress भी एक सीट जीत रही है। वहीं दोस्तों उत्तर दिनाजपुर की कुल नौ विधानसभा सीटों में नौ की नौ भाजपा के खाते में जा रही है, जिसे ममता दीदी के नेताओं में हड़कंप मच गया है। वहीं दोस्तों अगर आगे जिले की बात करें, कूचबिहार जिले की कुल आठ विधानसभा सीटें हैं, आठ की आठ BJP के खाते में जाती हुई नजर आ रही है। वहीं दोस्तों अगर आगे बात करें कोलकाता जिले की कुल ग्यारह विधानसभा सीटों में, जिसमें सात BJP, दो TMC, एक CPIM और एक कांग्रेस के खाते में जा रही है। आगे दोस्तों अगर बात करें पुरुलिया जिले के बारे में, जो आज के सर्वे के मुताबिक सातवें चरण से पहले नौ सीटें हैं, जहां एक सीट BJP को, आठ सीटें TMC को मिल रही है। पूर्व मेदिनीपुर जिले की कुल सोलह विधानसभा सीटें हैं, जिसमें BJP नौ सीटें जीत रही है, TMC छह सीटें जीत रही है, CPIM के खाते में एक सीट जा रही है। आगे दोस्तों अगर बात करें बांकुड़ा जिले की, तो नौ सीटें BJP जीत रही है, दो सीटें TMC जीत रही है, एक सीट CPIM और एक कांग्रेस के खाते में जा रही है। आगे दोस्तों मालदा जिले की बारह विधानसभा सीटों में आठ BJP, तीन TMC जीत रही है, एक CPIM जीत रही है। वहीं दोस्तों अगर आगे बात करें मुर्शिदाबाद जिले की कुल 22 विधानसभा सीटों में BJP सिर्फ एक सीट जीत रही है, TMC 19 सीटें जीत रही है, CPIM एक है, कांग्रेस भी एक सीट जीत रही है। आगे दोस्तों अगर बात करें वर्धमान जिले के बारे में 11 सीटें BJP जीत रही है, 4 सीटें TMC. 201 सीटों के Opinion Poll में BJP 120 सीटें जीत रही है, TMC 70 सीटें जीत रही है। आगे दोस्तों हावड़ा जिले की कुल 17 विधानसभा सीटों में BJP 15 सीटें, TMC 2 सीटें जीत रही है, बाकी पार्टियों का सुपड़ा साफ नजर आ रहा है। वही दोस्तों अगर आगे बात करें हुगली जिले की कुल 18 विधानसभा सीटों में जहां BJP 14 सीटें, TMC 3 सीटें, कांग्रेस के खाते में एक सीट जाती हुई नजर आ रही है। वही दोस्तों अगर आगे बात करें हुगली जिले के बाद में पश्चिमी वर्धमान जिले की कुल 9 विधानसभा सीटों में जिसमें 2 TMC जीत रही है, 7 सीधे BJP पार्टी के खाते में जा रही है। वहीं वर्धमान दक्षिण दिनाजपुर की 6 विधानसभा सीटों में तीन तीन पार्टियां दोनों ही खाते में जा रही है, जिससे पूरी तरीके से तहलका मचा हुआ है। खलीपोर जिले की कुल एक सीट है जिसे एक भाजपा सीट के अंदर खाते में जा रही है। झाड़ग्राम की 4 सीटें भाजपा के खाते में जाने से Amit Shah पूरी तरीके से गदगद नजर आ रहे हैं। आगे दोस्तों अलीपुरद्वार जिले की कुल 5 विधानसभा सीटें हैं जिसमें 3 BJP जीत रही है, 2 TMC. वही दोस्तों 61 सीटों में भाजपा 170 पर है, जहां उत्तर 24 परगना जिला अंतिम में 33 सीटें विधानसभा की, TMC 11 सीटें, BJP पार्टी 19 सीटें, अन्य पार्टियों को एक एक सीट। दो सौ चौरानवे सीटों में सातवें चरण से पहले BJP पार्टी एक सौ छियासी सीटें जीत रही है, TMC 90 सीटें, CPIM 9 है, कांग्रेस को 6 सीटें मिलती हुई नजर आ रही है। सातवें चरण के होने वाले कल के चुनाव के अंदर में BJP पार्टी पूरी तरीके से तहलका मचाने वाला Opinion Poll जारी कर दिया, जो अपने आप में बंगाल के चुनाव के लिए एक बड़ी चुनौती पैदा कर रहा है, क्योंकि ममता दीदी की लगातार बौखलाहट नजर आ रही है। यहाँ तक कि BJP के नेताओं से लगाकर ममता दीदी ने भी चुनावी रैलियों के दौरे रद्द कर दिए गए हैं। तो अब BJP पार्टी के गृह मंत्री Amit Shah और पीएम मोदी सीधे वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए लगातार बंगाल की जनता को संबोधित करते हुए नजर आ रहे हैं। दूसरी ओर बंगाल के अंदर ये भी बड़े हालात बन चुके हैं बंगाल की सियासी राजनीति को लेकर कि बंगाल के सातवें आठवें चरण के होने वाले चुनाव के अंदर कुछ भी हो सकता है, जिसको लेकर चुनाव आयोग ने पहले से ही नोटिस जारी कर दिया है, क्योंकि इन दो चरणों के अंदर BJP और TMC के बीच में कड़ी टक्कर का मुकाबला दिखाई दे रहा है। वहीं आपको बता दें कि छह चरणों की चुनाव संपन्न हो चुके हैं करीब दो सौ तेईस सीटों पर। इन चुनाव के अंदर में काफ़ी ज़्यादा तहलका भी रहा है और ताबड़तोड़ वोटिंग भी हुई है चुनाव को लेकर, लेकिन अब होने वाली दो चरणों के चुनाव में काफ़ी ज़्यादा सरगर्मियां रहने वाली है। इन सरगर्मियों के बीच में BJP, TMC, CPIM और एआईएम पार्टी के बीच में कुछ भी टक्कर होने की पूरी संभावनाएं जताई जा रही है। लेकिन BJP पार्टी लगातार आरएसएस और BJP के नेता लगातार ममता दीदी की हेकड़ी को निकाल रही है, जिसकी वजह से ममता दीदी भी बौखलाई हुई नजर आ रही है और BJP से लगाकर कई बड़े नेताओं पर आरोप भी लगा चुकी है। वहीं आपको बता दें कि बंगाल के चुनाव में सरगर्मियां लगातार धीरे धीरे बढ़ रही है। दो मई को नतीजे खुलेंगे और आज 25 अप्रैल के महासर्वे के अनुसार कल होने वाले 26 अप्रैल के चुनाव में बंगाल की सियासी राजनीति का भविष्य तय हो जाएगा कि कौन बनेगा बंगाल का सीएम। दूसरी ओर अभिषेक बनर्जी और प्रशांत किशोर ने भी अपना Opinion Poll और बयान जारी करते हुए भी कहा है कि बंगाल के चुनाव में भाजपा टीएम पार, TMC पार्टी को कड़ी टक्कर दे रही है। इसके बावजूद BJP कुछ भी उलटफेर कर सकती है बंगाल में। पीएम मोदी का बंगाल के अंदर जादू चल पड़ा है, जिसकी वजह से बंगाल के अंदर अब TMC पार्टी के लिए वो सीटें हासिल नहीं होगी जो पिछले 2016 के चुनाव में देखने को मिली थी सीटें, जिसकी वजह से बंगाल के चुनाव में काफ़ी ज़्यादा बदलाव देखने को मिल सकता है। तो वहीं सीटों को लेकर काफ़ी ज़्यादा घमासान के बीच में एक तरफ से ये दावा किया जा रहा है कि बंगाल के चुनाव में मतुआ समाज को काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है और एक तरफ मुस्लिम समुदाय के अब्बास सिद्दीकी के द्वारा कांग्रेस पार्टी को ज्वाइन करने के बाद ममता दीदी के लिए बड़ा झटका लग चुका है। ओवैसी भी चुनावी मैदान के अंदर उतरे हुए हैं, जहां लगातार मुस्लिम बहुमूल्य सीटों पर अपना दबदबा और सीटों को पलटने की पूरी कोशिश में लगे हुए। तो वहीं मतुआ समाज के लोग लगातार एनआरसी और सीए के नागरिकता पाने को लेकर पीएम मोदी के हुए पिछले दो सप्ताह में बांग्लादेश के दौरे कर भी काफ़ी ज़्यादा मतुआ समाज के अंदर प्रभाव पड़ा है, जिसकी वजह से बंगाल की सियासी राजनीति के सरगर्मियों में पूरी तरीके से समीकरण आज सातवें चरण के एक दिन पहले चेंज हो चुके, जिसकी वजह से समीकरणों के अंदर कुछ भी बदलाव हो सकता है आने वाले इन सातवें और आठवें चरण की सीटों को लेकर। करीब आपको बता दें कि सत्तर सीटों पर चुनाव बचे हैं सातवें और आठवें चरणों को लेकर, और अब इन सत्तर सीटों पर बंगाल की सियासी राजनीति में कड़ा मुकाबला देखने को मिल सकता है, क्योंकि एक तरफ से आज के सर्वे के मुताबिक और पिछले सी वोटर और सीएनएक्स के सर्वे के मुताबिक भी बंगाल की राजनीति के अंदर पूरी तरीके से उलटफेर मचा हुआ है और इस वजह से BJP पार्टी को करीब एक सौ नब्बे सीटें दी जा रही है, तो वहीं TMC पार्टी नब्बे से सौ सीटों का आकलन छू रही है, जिसकी वजह से BJP TMC के बीच में कड़ी टक्कर दिखाई दे रही है। और अब सातवें और आठवें चरण की सत्तर सीटों पर बंगाल के भविष्य तय होगा और बंगाल की जनता भी अब तय करेगी सातवें और आठवें चरण को लेकर कि आखिर बंगाल में कौन बनेगा नया सीएम, Mamta Banerjee फिर से लौटेगी या फिर नहीं लौटेगी। और हमारे चैनल पर चल रहे दोस्तों विजेता कंपटीशन के अंदर आप भी भागीदार बन सकते हैं एक लाख रुपए का इनाम जीतकर। तो देर किस बात की है, आप वीडियो के एंड में पूछे गए सवाल का जवाब ज़रूर कमेंट बॉक्स के अंदर दें और दो मई को आने वाले नतीजों के अंदर आपके रैंडम कमेंट को क्लिक करके आपके एड्रेस को लिया जाएगा, उसके बाद में आपके वहाँ पर खाते में सीधी राशि ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। तो हमें लकी ड्रॉ के अंदर आप अपना पार्टिसिपेट ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को वीडियो के शेयर ज़रूर करें, ताकि आपके शेयर और आपके एक लाइक की वजह से हमारी टीम को बड़ा हौसला मिलता है, जो बंगाल की चुनावी राजनीति को लेकर लगातार आपके बीच में जुड़ी हुई है, जिसकी वजह से बंगाल के पिछले छह चरणों के अंदर लगातार TMC, BJP और अन्य पार्टियों के बीच सर्वे Opinion Poll लगातार आपके लिए लेकर आ रहे हैं हम इसी चैनल के माध्यम से। और आप सभी से निवेदन रहेगा कि चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाल बटन दबाकर, और घंटी के बटन को ज़रूर दबा दें, ताकि आने वाले हर वीडियो का लेटेस्ट अपडेट आप सभी के पास सबसे पहले और सबसे तेज़ पहुंच जाए। क्योंकि आपका एक लाइक और आपका एक कमेंट ही हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। और पिछले कुछ दिनों से हम दोस्तों देख पा रहे हैं कि आप हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर नहीं कर रहे हैं, उसके भी बारे में आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, ताकि आने वाले सातवें और आठवें चरण के पूरे Opinion Poll और रुझानों के तहत में हम और भी आपको नई अपडेट और पूरी शिद्दत के साथ में दे सके, क्योंकि आपके लिए हमारा चैनल है और हम लगातार आपके लिए आवाज़ उठाते हैं। और आपका Opinion Poll कमेंट बॉक्स में आप हमें ज़रूर करें, क्योंकि बंगाल के चुनाव में काफ़ी ज़्यादा बदलाव नज़र आ रहा है। वहीं आप जुड़े रहेंगे हमारे साथ में, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें लाल बटन दबाकर। मिलते हैं नए अपडेट में, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद।